Kanpur शहर के थोक कपड़ा मंडी में लगी भीषण आग। आग ने लिया विकराल रूप। तीन टावरों को चपेट में आग ने लिया। लगभग दो सौ पचास दुकानें जलकर खाक, करोड़ों का नुकसान। आग लगने से इलाके में मचा हड़कंप। मौके पर दमकल की कई गाड़ियां आग बुझाने की कोशिश में जुटी रही। Kanpur कमिश्नर बी पी जोगदंड ने मौके पर पहुंच अपने हाथों में कमान ली। आग की तेज लपटों ने बगल की मार्केट को अपने आगोश में लिया। ईद के त्योहार को देखते हुए करोड़ों के नुकसान का अनुमान लगाया जा रहा। अनवरगंज थाना क्षेत्र अंतर्गत थोक कपड़ा व्यापार के सबसे बड़े बाजार में सुबह भीषण आग लग गई। आग की चपेट में पहले होलसेल कपड़ा मार्केट का एक टावर आया। देखते ही देखते उसने पास के टावरों को भी अपनी चपेट में ले लिया। ए आर टावर, मसूद टावर, मसूद टावर दो, हमराज टावर में भीषण आग लग गई। आग ने लगभग दो सौ पचास से ज्यादा दुकानों को अपनी आगोश में लिया। तेज हवा के चलते आग बुझाने में काफी दिक्कत का सामना करना पड़ा। बताया जाता है कि सत्तर करोड़ से ज्यादा का नुकसान हुआ। लगभग चार दर्जन से ज्यादा फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मौके पर पहुंची, आग बुझाने की कोशिश करने लगी, लेकिन ये कोशिश बस कोशिश रही। वहीं थाना अनवरगंज क्षेत्र अंतर्गत कॉम्प्लेक्स में लगी आग के संबंध में पुलिस आयुक्त Kanpur द्वारा अहम जानकारी दी गई है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने Kanpur अग्निकांड घटना का संज्ञान लिया। उन्होंने कहा, Kanpur में हुई अग्नि दुर्घटना अत्यंत दुखी। फायर ब्रिगेड टीमों द्वारा युद्ध स्तर पर राहत बचाव कार्य किया जा रहा। जिला प्रशासन को घायलों के समुचित इलाज, प्रभावितों के हर संभव सहयोग हेतु निर्देशित किया गया। प्रभु श्री राम से घायलों के शीघ्र स्वास्थ्य लाभ की कामना है। कहा जा रहा है कि लखनऊ के लिवाना होटल कांड की तरह हो सकता था बड़ा मामला। कॉम्प्लेक्स के निर्माण के वक्त नहीं रखा गया था मानकों का ध्यान। प्राधिकरण के जिम्मेदारों की लापरवाही से हो गया था कॉम्प्लेक्स का मानक विहीन निर्माण। अगर कॉम्प्लेक्स के निर्माण के वक्त प्राधिकरण के नियमों का ना होता उल्लंघन तो दमकल की गाड़ियों को इतनी मशक्कत ना करनी पड़ती, शायद आग इतना विकराल रूप ना धारण कर सकती।
देखिए, यहाँ इस विभिन्न कॉम्प्लेक्सेस में आग की सूचना प्रातः दो बजे ही प्राप्त हुई थी। सूचना के बाद तुरंत यहाँ पर लोकल थाना और सी एफ ओ पाँच छः गाड़ियों के साथ पहुँचे थे। मेरे द्वारा भी प्रातः तीन बजे यहाँ पर विजिट किया गया था, मॉनिटर किया गया था जो सिचुएशन है। जो सिचुएशन देखने के बाद अगल बगल के ज़िलों से गाड़ियाँ मंगाई गई थी। मैंने जिलाधिकारी महोदय से अनुरोध भी किया था, तो एयरफोर्स की, आर्मी की गाड़ियाँ यहाँ पर मंगाई गई। Kanpur देहात, उन्नाव, फतेहपुर यहाँ की भी गाड़ियाँ यहाँ पर लाई गई थी। आग बुझाने का प्रातः से ही प्रयास किया गया है। लखनऊ में डी जी फायर सर्विस साहब को भी अवगत कराया गया था, उन्होंने हाइड्रोलिक प्लेटफॉर्म्स यहाँ पर भेजे हैं। अभी वर्तमान में आग कंटेंड है। सवेरे साढ़े छः बजे तक सिचुएशन कंट्रोल में आ चुकी थी। चूँकि ये इन सभी कपड़ों की दुकानें हैं, यहाँ कपड़ों के थान हैं, नीचे गोडाउन भी है, अंदर सवेरे प्रातः जो गाड़ियाँ थी उसका पानी नहीं जा पाया था। अभी हाइड्रोलिक प्लेटफॉर्म से सिचुएशन में काफ़ी सुधार आया है। शीघ्र ही एक दो घंटे में ये पूर्ण आग पे काबू पा लिया जाएगा। देखिए, प्रातः जो पुलिस यहाँ पर पहुंची थी उन्होंने छतों पे जाके जो दो तीन लोग थे उनको निकाल लिया था। अभी कुछ महिलाओं ने बताया कि उनका घर वाले ऊपर हो सकते हैं। मास्क पहन के अभी fire फायर ब्रिगेड के जवान ऊपर जा रहे हैं, वो चेक कर।